Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे, जहां हम बातें करते हैं फैशन, ब्यूटी, लाइफस्टाइल, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो फ्रेंड्स जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज का वीडियो विशेष है, हम सब के लिए बहुत विशेष है, क्योंकि साल का इतना बड़ा पर्व है, पाँच दिन का त्यौहार है, विशेष चीज़ों का ध्यान रखना है, पूजा पाठ में कोई कमी ना हो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है, साथ ही साथ शुभ मुहूर्त को नज़रअंदाज नहीं करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के जो है हम इस वीडियो को शुरू करते हैं, क्योंकि वीडियो धीरे धीरे लंबी हो जाएगी अगर ज़्यादा बातें करेंगे तो हम अपनी बातों को यहीं रोकते हैं और हम करते हैं अपनी वीडियो को शुरू। और मैं आपको अभी बताती हूँ धनतेरस वाले दिन जो हमें पूजा शुभ मुहूर्त में करनी है उसका डेट ऑन टाइम क्या है। इसके बाद मैं आपके लिए दिवाली का जो है पूजन बताऊंगी। दिवाली के बाद, दिवाली के दिन ही हमारे यहाँ जो है वो काली माता का भी पूजन होता है। मेरे घर में नहीं होता है, हम लोग लक्ष्मी माँ का करते हैं। जो लोग काली माँ का करते हैं उनके लिए भी शुभ मुहूर्त क्या है, तो सभी के लिए सब कुछ है। प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करिएगा, फुल वॉच करिएगा। चलिए मैं बताती हूँ आपको, वीडियो की शुरुआत करती हूँ और मैं आपको बताती हूँ धनतेरस क्या है, कब मनाई जाती है। तो कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी को धनतेरस मनाई जाती है। तो आप लोग बहुत अच्छे से समझ गए होंगे, जब कार्तिक मास आता है उसमें जो त्रयोदशी आती है कार्तिक मास की, उस दिन हम लोग जो है वो त्रयोदशी मनाते हैं। 2019 में त्रयोदशी जो है वो 25 अक्टूबर को पड़ रही है, जिसे हम लोग धनतेरस कहते हैं और धन त्रयोदशी भी कहते हैं। अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग नाम से पुकारी जाती है। तो आप लोग यहाँ क्या कहते हैं आप लोग समझ लीजिए। कुछ लोगों का कमेंट भी आता है कि दीदी कब है दिवाली, हमें यही नहीं पता। तो दिवाली की स्टार्टिंग जो है वो 25 तारीख से हो जाएगी, धनतेरस जो है वो 25 तारीख को हो जाएगी। और इसके बाद मैं अब आपको यहाँ पे मुहूर्त बता देती हूँ खरीदारी के लिए, पूजन के लिए शुभ मुहूर्त क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ध्यान से समझिएगा, समय बहुत कम है और चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं। मैं जो काम नहीं कर सकती मैं आपसे भी नहीं बोलूँगी, जो मैं कर सकती हूँ वो मैं आपसे बोलूँगी। भाई होता है ना, जो व्यक्ति खुद कर सकता है वो सामने वाले को भी बोलता है, जो खुद से नहीं कर सकता वो सामने वाले को भी नहीं कह सकता। जैसे कि अब पूजा का शुभ मुहूर्त और ख़रीदारी का शुभ मुहूर्त, जैसे कि मैंने आपको पूजा की इसकी विधि जब मैंने बताई तो मैंने आपको बताया था कि धनतेरस के दिन कोशिश करिएगा तांबे, पीतल, कांसे के बर्तन लेने की। लोग सोने चांदी के भी लेते हैं, लेकिन आप लोग सब अपनी अपनी क्षमता के अनुसार देख लीजिएगा। कुछ आयुर्वेदिक दवाइयाँ अवश्य खरीदिएगा, इनका पूजन विशेष करिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। अब शॉपिंग का जो समय है, धनतेरस की खरीदारी का जो समय है वो प्रदोष काल का है और प्रदोष काल का ही मुहूर्त जो है वो हमारी पूजा का भी बन रहा है। तो थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है अगर आप लोग ऐसा कर पाएँ प्रदोष काल में, जैसे कि मार्केट अगर पास में है तो शॉपिंग करके अगर पूजा कर सकते हैं तो आप लोग कोशिश कर सकते हैं, अगर नहीं कर सकते तो परेशान मत होइएगा, त्रयोदशी है। कार्तिक का मास जो है वो एक एक दिन जो है बहुत शुभ होते हैं, एक एक घड़ी बहुत शुभ होती है। तो पूजा का मुहूर्त विशेष ध्यान में रखिएगा। शॉपिंग भले ही आप हो सकता है प्रदोष काल में ना कर पाए, उसके पहले कर लीजिएगा, जो भी आपको ठीक लगे। तो जैसे कि मैं पहले कर लेती हूँ, मुझसे नहीं हो पाता है। मैं धनतेरस वाले दिन जो है वो इतनी भीड़ में शाम के समय प्रदोष काल में बहुत मुश्किल हो जाएगा, मुझे पूजा भी करनी होती है। तो आप लोग अपने हिसाब से देख लीजिएगा। चलिए हम अपने मुहूर्त को शुरू कर देते हैं। हमारे मुहूर्त जो खरीदारी का मुहूर्त है प्रदोष काल सूर्यास्त के बाद के जो दो तीन घंटे होते हैं उसमें है। पूजा का समय पाँच बजकर अड़तीस मिनट से लेकर आठ बजकर तेरह मिनट तक रहेगा शाम को। सुबह में नहीं है ये मुहूर्त, ये मुहूर्त शाम में। आप लोग फिर से याद कर लीजिए, सुन लीजिए, चाहे तो नोट कर लीजिएगा। मुहूर्त थोड़ा सा कम है इस बार, इस बात का ध्यान रखिएगा विशेष। तो इस मुहूर्त में आपको दुकान की चाहे तो आप पूजा कर सकते हैं। कुछ लोग धनतेरस पे दुकान में भी पूजा करते हैं, तो आप लोग दुकान में भी कर सकते हैं। जो लोग घर में करना चाहते हैं वो घर में कर सकते हैं। पूजा का शुभ मुहूर्त पाँच बजकर शाम को जो है शुरू होगा, पाँच बज के अड़तीस मिनट से शुरू होकर आठ बजकर तेरह मिनट तक ये रहेगा। स्थिर लगन शाम को, या ध्यान रखिएगा, स्थिर लगन शाम को छः बजकर उनचास पी एम से रात आठ पैंतालीस पी एम तक रहेगा। तो मुझे लगता है कि धनतेरस का शुभ मुहूर्त जो है वो यहाँ क्लियर हो गया होगा। मेरे सभी भाई बहनों ने जो है वो धनतेरस का मुहूर्त समझ लिया होगा कि कब क्या है। चलिए अब हम बात करते हैं, ये हमारे धनतेरस का शुभ मुहूर्त हो गया है। इसके बाद से अब हम बात कर लेते हैं अपनी दीपावली का। और क्योंकि इसके बाद जो भी पूजा होगी वो पाँच दिन होगी। इसमें कुछ मेरे प्यारे प्यारे भाई बहनों के कमेंट हैं, उन्हें भी मैं क्लियर करूंगी वीडियो के लास्ट में। पहले आप लोग मुहूर्त समझ लें, नहीं तो वीडियो कन्फ्यूजन भरी हो जाएगी, आप लोग समझ नहीं पाएंगे। तो अब हम बात करते हैं दिवाली की। तो कार्तिक मास की अमावस्या जो होती है उस दिन हम लोग दीपावली मनाते हैं। भारत का सबसे बड़ा त्यौहार होता है दीपावली। कई चीज़ें इससे जुड़ी हुई हैं, तो जैसे कि हमारे राम भगवान का आना और कई इस तरीके की चीज़ें हैं जो कि इससे जुड़ी हुई हैं। तो चलिए हम जो है अपनी इस पूजा के मुहूर्त को शुरू करते हैं, क्योंकि ये बहुत लंबा है। आप लोगों के पास कॉपी पेन नहीं है तो ले लीजिए, अगर है तो नोट करना शुरू कर दीजिए। कार्तिक मास की अमावस्या के दिन हम लोग दीपावली मनाते हैं। लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त सत्ताईस अक्टूबर शाम छः बजकर बयालीस मिनट से आठ बजकर शाम छः बजकर बयालीस मिनट से आठ बजकर बारह मिनट तक रहेगा। तो आप लोग इस मुहूर्त को फिर से लिख लीजिए, मैं फिर से बोल देती हूँ, शाम छः बजकर बयालीस मिनट से आठ बजकर बारह मिनट तक रहेगा। मुहूर्त थोड़ा सा कम है क्योंकि पूजा लंबी होती है, थोड़ा सा समय लगता है। अब जो है पूजा की कुल अवधि जो वो एक घंटा छत्तीस मिनट की ही होगी, तो आप लोग समझ सकते हैं कि पूजा का समय कितना कम है। एक घंटा छत्तीस मिनट का मतलब पूरा पूरा वही डेढ़ घंटा मिल रहा है आपको, तो आप इस डेढ़ घंटे में अपनी पूजन कर सकते हैं। प्रदोष काल की अगर बात की जाए तो प्रदोष काल सूर्यास्त के बाद जो तीन मुहूर्त का समय, पूजा का समय होगा, वह शाम पाँच बजकर छत्तीस मिनट से आठ बजकर बारह मिनट तक ही रहेगा। तो प्रदोष काल का समय भी यही है, कुछ बदला नहीं है।
अब अमावस्या कब शुरू हो रही है, इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए। देखिए, मुहूर्त क्या है पूजा के, वो बहुत मायने मतलब रखते हैं, लेकिन तिथि कब शुरू हो रही है, कब वो समाप्त हो रही है, ये भी विशेष है। तो अमावस्या की तिथि जो शुरू होगी वो 27 अक्टूबर रविवार दोपहर बारह बज के तेईस मिनट पर जो है वो शुरू हो जाएगी और वहीं ये तिथि जो है वो अमावस्या तिथि समाप्त होगी 28 अक्टूबर सोमवार सुबह नौ बजकर आठ मिनट पर। तो ये है, अब इसी डेढ़ घंटे के मुहूर्त में आपको दुकान की भी पूजा करनी है और आपको घर की भी पूजा करनी है। तो अगर आप दुकान खोले तो पहले आप अपनी दुकान की पूजा करिएगा, क्योंकि सबसे प्रथम आपको दुकान की ही पूजा करनी चाहिए, वहीं से आपकी रोज़ी रोटी चल रही होती है, वहीं से मतलब सारे जो है वो काम धंधे आपके चल रहे होते हैं। तो सबसे पहले आप जो है वो पूजा कर लीजिएगा दुकान की, उसके बाद आप अपने घर की पूजा करिएगा, क्योंकि पूजा का समय आपके पास एक घंटे छत्तीस मिनट का ही है। अब जो बात करते हैं हम आ, काली पूजा की, जो बंगाल में ज़्यादा होती है और हमारे यहाँ भी शायद होती है, मुझे आइडिया नहीं है, मेरे घर में नहीं होती इसलिए मैं नहीं बता सकती हूँ इस बारे में। लेकिन जिसे हम लोग महानिषीध काल कहते हैं, जो बंगाल के हमारे प्यारे प्यारे व्यूअर्स हैं जिनके यहाँ काली पूजा होती है वो जानते हैं और वो लोग समझ भी गए होंगे। जो महानिषीध काल का शुभ मुहूर्त होगा वो रात को ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट से शुरू होके बारह बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। कुल अवधि इक्यावन मिनट की है। तो आप लोगों के लिए भी समय बहुत कम रहेगा। आप लोगों की पूजा बहुत अलग ढंग से होती है, बहुत लंबी होती है, बहुत विधि विधान से होती है। तो आप लोग बहुत ध्यान से नोट कर लें। मैं फिर से एक बार बोल देती हूँ कि जो हमारे प्यारे भाई बहन बंगाल से हैं, जो काली माता का पूजन करेंगे, महानिषीध काल का जो शुरू होगा मुहूर्त वो ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट से शुरू होकर बारह बज के चौवन मिनट तक ही रहेगा। इसलिए आपके पास कुल अवधि जो पड़ती है वो बढ़ती है इक्यावन मिनट की। तो फ्रेंड्स, ये तो थे दिवाली के और धनतेरस के शुभ मुहूर्त। अब मैं आपको कुछ कमेंट्स आए थे, अब ये कमेंट्स के जवाब तो नहीं देने चाहिए, लेकिन मैं क्या बताऊं, आप लोग वीडियो पूरी देखते नहीं फिर सवाल करते हैं, वो बड़ा अजीब सा लगता है। कुछ लोगों का कमेंट ये आया था कि दीदी क्या यमराज जी का दीपक हमें रोज़ जलाना पड़ेगा और कब से कब जलाना पड़ेगा? तो देखिए, लक्ष्मी जो हमारे पंच त्रयोदशी जिसे त्यौहार कहते हैं, ये पांच त्यौहार जब शुरू होते हैं तो इनकी पूजन जो है वो प्रदोष काल में शुरू होते हैं। प्रदोष काल कब लगता है आप इसे समझ लें। प्रदोष काल शाम को जब सूर्य अस्त हो जाता है उसके बाद के जो दो तीन घंटे होते हैं वो प्रदोष काल होता है। तीन घंटे की अवधि जो होती है वो प्रदोष काल होता है और इसमें ही ये पूजन शुरू होता है। तो सूर्य अस्त के बाद आप इस पूजन को शुरू कर सकते हैं। अब एक मेरे प्यारे से भाई हैं, उनका कमेंट आया था कि दीदी अगर तुलसी वो पीपल का पेड़ ना हो तो क्या करें, पितरों का जल फिर कहाँ दें? आप पीपल का पेड़ नहीं, आप बरगद के पेड़ में दे सकते हैं, पाकड़ के पेड़ में दे सकते हैं। आप अगर पीपल का नहीं है, कोई मजबूरी है, तो फिर आप कांटे के पेड़ को छोड़ के किसी अन्य पेड़ में दे सकते हैं जो कि विशाल काया वाला हो। विशाल काया का मतलब बड़ा वृक्ष हो, जैसे पाकड़ का पेड़, गूलर का पेड़ और बरगद का पेड़, ये पेड़ बहुत बड़े होते हैं। और विशेषकर से कांटे, जिस पेड़ में कांटे हों, आपको पता है, जैसे गुलाब हो गया और भी कई ऐसे पेड़ होते हैं जिनमें कांटे होते हैं, उनमें पितरों का जो है वो दीपक और जल नहीं दिया जाता। अब बात करते हैं कि मेरे एक बहुत ही प्यारी सी व्यूवर्स, उनका कमेंट आया कि दीदी क्या जब हम यमराज दीप का दीपक जलाएं तो क्या फैमिली के सभी सदस्य मौजूद होने चाहिए? तो जी ऐसा कुछ नहीं है, हर लोगों की अपने अपने तरीके से व्यस्तता होगी। अगर ये नियम बाध्यता हो जाएगी तो फिर लोग अपना काम ही नहीं कर पाएंगे। तो घर में जो मेन मेंबर है जो पूजा करता है, बस उसका होना ज़रूरी है, क्योंकि पूजा उसे ही करनी है, बकाये का तो सब हो जाता है। तो जितने लोग अगर हैं घर में, अगर उपस्थित हैं उस समय और अगर पूजा में आ जाते हैं बहुत अच्छी बात है। अगर किसी कारणवश नहीं उपस्थित हैं तो कोई कंपलसरी नहीं है। अब एक और कमेंट आता है इसी बीच के, दीदी आपको कोई काम धंधा नहीं है क्या, आप बैठी रहती हैं दिन भर, बस फालतू का काम करती रहती हैं। <laughs> तो जी हाँ, कोई काम धंधा नहीं है, बस यही काम है तो मैं यही करती रहती हूँ, क्योंकि बहुत छोटी सी फैमिली है और सब अकेले मैनेज हो जाता है। तो आप परेशान मत होइए, मैं कर लेती हूँ। और अगर आपको इतनी ही ज़्यादा चिंता है तो मैं क्या कर सकती हूँ, इतनी चिंता करने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। तो फ्रेंड्स, आपको मैंने धनतेरस के और दीपावली के शुभ मुहूर्त जो है वो बता दिए हैं। आगे मैं आपके साथ अगर आप लोग बोलेंगे तो पहले दिवाली का पूजन शेयर कर दूंगी, बोलेंगे तो शॉपिंग शेयर कर दूंगी, जो भी आप लोग कहेंगे तो वीडियो में कमेंट करिएगा। लास्ट में मैं चाहती हूँ कि मैं पहले पूजन की विधि कर दूँ, क्योंकि उसके बीच में हो सकता है कुछ कन्फ्यूजन्स आए, कुछ बातें आएँ, कुछ कमेंट्स आएँ जो क्लियर ना हो पाएँ, तो मुझे वो भी क्लियर करने हैं। तो मैं चाहती हूँ कि पहले मैं दिवाली के पूजन का वीडियो जो है वो शेयर कर दूँ। तो अगर आप लोग पहले दिवाली के पूजन का वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं वो बना दूँगी। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, चैनल को आप लोग जो है वो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। और मुझसे जुड़ी हुई कोई फ़ोटोज़ आप देखना चाहते हैं, मेरी नहीं मुझसे जुड़ी हुई कोई फ़ोटोज़ आप देखना चाहते हैं, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। वहाँ आपको बहुत अच्छी अच्छी फ़ोटो देखने को मिलेगी, न्यू अपडेट्स मिल जाएंगी, वीडियो अपलोड होगी आपको सबसे पहले वहाँ पता चल जाएगा। तो फ्रेंड्स, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे, बाय बाय।